हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? एक और नई रेसिपी के साथ आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके साथ बहुत कम तेल से बनकर तैयार हो जाने वाली बहुत ही ज़्यादा हेल्थी और चटपटी रेसिपी शेयर करेंगे। आप इसे सुबह ब्रेकफास्ट में या बच्चों के लंच बॉक्स में भी बनाकर दे सकते हैं। चलिए तो फटाफट से हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने पाँच ब्रेड की स्लाइस ली है। आप बची हुई ब्रेड का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर हमने वाइट ब्रेड ली है, आप ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले मिक्सी के जार में ब्रेड को तोड़कर हम डाल देंगे और इनको पीस देंगे। इसका हम एक ब्रेड क्रम्स तैयार करेंगे। अगर आपके पास पहले से ब्रेड क्रम्स रखा हो तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए ब्रेड को हमने पीस लिया है और हमारा ब्रेड क्रम्स बनकर तैयार हो गया। एक बर्तन में इसको हम पलट लेते हैं। अब इसमें हम डालेंगे मटर। तो यहाँ पर एक कप मटर ली है जिसे हमने उबाल लिया है। आप इसकी जगह पे फ्रोज़न मटर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो उसी मिक्सी के जार में हम मटर को डाल देते हैं और इसको भी हम थोड़ा मोटा मोटा पीस देंगे। ये देखिए, ज़्यादा बारीक इसको हमने नहीं पीसा है तो इसको भी हम ब्रेड क्रम्स जो अभी हमने तैयार किया था उसमें डाल देते हैं। सारी मटर को डाल देंगे। अब हम इसमें डालेंगे सूजी। तो आधा कप हमने सूजी ली है, इससे नाश्ता हमारा क्रिस्पी बनेगा। और चौथाई कप इसमें हम डालेंगे दही। नाप से कहें तो चार बड़े चम्मच इसमें हमने दही डाल दिया है। एक छोटा प्याज डालेंगे जिसे हमने बारीक चॉप किया है। दो हरी मिर्च डाल देते हैं। एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर और एक छोटी चम्मच इसमें हमने चाट मसाला डाल दिया है, जो कि नाश्ते को बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनाएगा। आधी चम्मच यहाँ पर हमने लाल मिर्च पाउडर डाला है। अगर आप तीखा कम खाते हैं तो मिर्च मत डालिएगा। नमक डालेंगे तो नमक आप स्वाद के अनुसार डालिए और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दही आप यहाँ पर ज़्यादा खट्टा यूज़ मत करिएगा। तो ये देखिए सभी चीज़ों को अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है और बैटर अभी हमारा थोड़ा सा गाढ़ा है तो थोड़ा सा पानी भी हम इसमें डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स करेंगे इसे। ज़्यादा पतला बैटर हमें इसका नहीं तैयार करना है। तो यहाँ पर हमने तकरीबन आधा कप पानी डाल दिया है। वापस से एक बार अच्छे से मिक्स करते हैं। एक साथ पानी ज़्यादा मत डालिएगा, नहीं तो बैटर गीला हो सकता है। सभी को अच्छे से मिक्स कर दिया है और 10 मिनट के लिए इसे हम रेस्ट पर रख देंगे, जिससे सूजी हमारी फूल जाएगी। 10 मिनट हो गए। अब इसमें डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया।
नाश्ता हमारा फूला फूला बने तो यहाँ पर हमने चौथाई चम्मच खाने वाला सोडा डाल दिया है। आप इसकी जगह इनो फ्रूट सॉल्ट भी डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे। सूजी फूल गई है तो बैटर थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है तो थोड़ा सा पानी इसमें हम और डाल देंगे और वापस से अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए, नाश्ते का बैटर हमारा बनकर पूरा तैयार हो गया है और ये देखिए, इसे हमने इतना गाढ़ा रखा है। एक कप पानी में ये थोड़ा सा पानी बच गया है। चलिए तो अब नाश्ता बनाना हम शुरू करते हैं। तो एक तवे पर हमने एक चम्मच तेल डाल दिया है। अब इसी में डाल देंगे आधा चम्मच सरसों दाना और आधी चम्मच सफ़ेद वाला तिल और इसको पूरे तवे पर हम ब्रश से फैला लेते हैं। तो अब हम नाश्ता बनाएंगे तो एक चम्मच भरकर हम बैटर लेंगे और इसको अच्छे से फैला देंगे। तवे पर आपके जितना स्पेस हो आप एक साथ उतने बना लीजिए। तो हम दो नाश्ता एक साथ ही तवे पर बना लेते हैं। अब गैस की फ्लेम हम मीडियम कर देंगे और उन्हें एक साइड से हल्का गोल्डन कलर आने तक सिकने देंगे। ऊपर से भी थोड़ा सा हम तेल डाल देते हैं और इसको धीरे से हम पलट देंगे। तो ये देखिए कितना बढ़िया हमारा नाश्ता एक साइड से सिक चुका है। धीरे से दूसरे को भी पलट देते हैं। तो ये देखिए एक साइड से बहुत अच्छे से ये सिक चुके हैं और हल्का सा इन्हें दबाते हुए दूसरी साइड से भी हम हल्का गोल्डन कलर आने तक सेक लेंगे। ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा फूला फूला बनता है, ऊपर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट। और तवे पर ये जो तड़का लगा है इसको घुमाते हुए पूरा तड़का हम नाश्ते पर लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से। तो अब हम आपको दूसरी साइड से भी दिखाते हैं कि नाश्ता कैसा सिका है। धीरे से पलटते हैं तो ये देखिए दूसरी साइड से भी बहुत अच्छे से हमारा नाश्ता सिक चुका है। चलिए तो इसको हम निकाल लेंगे और बाकी का नाश्ता भी बिल्कुल इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। और इसे हमने टमाटो सॉस के साथ सर्व किया है। आप इसे सुबह ब्रेकफास्ट में या बच्चों के लंच बॉक्स में भी बनाकर दे सकते हैं और जो लोग वेट लॉस करना चाहते हैं वो भी इसे बनाकर खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और फूला फूला ये नाश्ता बनकर तैयार होता है। एक बार आप इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो आपको आज की हमारी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और एक बार इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करिए। रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जल्दी एक और नई हेल्थी चटपटी रेसिपी के साथ हम आपसे फिर मिलेंगे। थैंक यू.